Good morning students, English में आज हम Lesson-11(Saving Trees) शुरू करने वाले हैं और आज हम इसमें सिर्फ Pre- reading करेंगे क्योंकि यहाँ पर चार क्वेश्चंस दे रखे हैं, यही हम लिखेंगे और याद करेंगे। इस पिक्चर में आपको एक ट्री दिखाई दे रहा है, है ना? तो ट्री से रिलेटेड ही आपसे कुछ क्वेश्चंस किए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, name some trees that you see in your surroundings. कुछ पेड़ों के नाम बताइए जो आप अपने सराउंडिंग्स में, अपने आस पड़ोस में देखते हैं। तो आपने अपने आस पड़ोस में कौन-कौन से पेड़ देखे हैं? ये आप स्कूल में, अपने घर में, खेतों में, आसपास कहीं भी देख सकते हो। तो आपने कौन-कौन से ट्रीज देखे हैं? Peepal, neem, mango, banyan tree और जो भी आपने देखे हैं उनके नाम बताइए। इस तरह से फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए यहाँ पर लिख कर दिखाया गया है, name some trees that you see in your surroundings. जो आप अपने आस पड़ोस में देखते हैं वो कौन-कौन से पेड़ हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर लिख कर दिखाया गया है peepal, neem, mango and apple trees. लेकिन मैंने तो एप्पल ट्री नहीं देखा है, क्या आपने देखा है? अगर आपने देखा है तो ही लिखिए, और कौन-कौन से देखे हैं उनका नाम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अगले है, have you ever planted a tree. क्या तुमने कभी कोई पेड़ लगाया है? Where and when did you plant it. आपने इसे कब और कहाँ पर लगाया है? तो इसका आंसर हम क्या लिख सकते हैं? Yes, I planted a tree in the school on my birthday. मैंने, हाँ, मैंने अपने स्कूल में अपने जन्मदिन वाले दिन, अपने जन्मदिन पर एक पेड़ लगाया है। क्या आपने लगाया है? यहाँ पर आपको लिखकर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do we get from trees. हमें पेड़ों से क्या-क्या मिलता है? क्या-क्या मिलता है? We get timber, timber means लकड़ी, कूल शेड ठंडी छाया, एंड फ्रूट्स और फल, फ्रॉम ट्रीज पेड़ों से। हमें पेड़ों से लकड़ी, ठंडी छाया और फल मिलते हैं। और भी क्या-क्या मिलता है? औषधि है ना, और शुद्ध हवा, ऑक्सीजन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है why should we not cut trees? हमें पेड़ों को क्यों नहीं काटना चाहिए? तो इसका आंसर कैसे लिखेंगे? We should not cut trees, हमें पेड़ों को नहीं काटना चाहिए because क्योंकि कटिंग ऑफ ट्रीज कॉजेज, पेड़ों के काटने से landslides, floods and pollution, landslides, flood, बाढ़ और पोल्यूशन प्रदूषण हो सकता है, होता है। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए हम सिर्फ यही Question Answer करेंगे। ये Question Answer आपको याद करके अपनी कॉपी में लिखने हैं।